Rajasthan की सियासत भी बड़ी विचित्र है। यहाँ सीएम कोई भी हो, महारानी तो एक ही रहेगी। मतलब साफ है, Rajasthan में Vasundhara की जगह आज भी Vasundhara ही ले सकती है। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Rajasthan Samvad. Rajasthan में रहना है तो Gehlot Gehlot कहना है, ये नारा जरूर आपने सुना होगा, पर इस नारे की उत्पत्ति जिससे हुई थी वो है Rajasthan में रहना है तो Vasundhara Vasundhara कहना है। ऐसे ही ये नारा Rajasthan की गलियों में नहीं घूमता, इसके पीछे कारण है खुद Vasundhara Raje. एक लंबे वक्त से सक्रिय राजनीति से दूर बैठी महारानी आज भी अपनी पकड़ वैसी ही रखती हैं जैसी पहले रखती थी। ये बात मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि Congress ने तो नहीं, BJP ने अपनी टीम में विस्तार जरूर कर लिया है और इसमें सबसे महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है Vasundhara के कंधे पर। सूबे में Pilot वेस्ट Gehlot पर भी चुप्पी रखने के बाद सुर्खियों में आई Vasundhara एक बार फिर से सुर्खियां बटोरती नजर आ रही हैं। दरअसल बात ऐसी है कि भाजपा ने अपनी राष्ट्रीय टीम को बढ़ाते हुए इसमें Rajasthan के नेताओं की हिस्सेदारी बढ़ा दी है। भाजपा ने इस बार राज्य के 4 नेताओं को अहम जिम्मेदारी दी है, जिसमें Vasundhara Raje और राज्यसभा सदस्य भूपेंद्र यादव नड्डा टीम में हैं, तो राज्यवर्धन सिंह और अलका गुर्जर भी अपनी जगह बनाने में सफल रहे। वहीं Vasundhara Rajasthan में अपनी पकड़ रखने के कारण इस बार भी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनी हुई हैं। ये बात किसी से छुपी नहीं है कि भाजपा की लाख कोशिशों के बावजूद भी वो Vasundhara का विकल्प आज तक नहीं ढूंढ पाए हैं। जिस तरह Congress के पास sachin Pilot का कोई तोड़ नहीं है, अब तो लगता है कि सूबे की सियासत फिर से गर्म होने वाली है, क्योंकि दोनों ही नेताओं का पार्टी में विरोध होने के बावजूद Delhi में अच्छी पकड़ है। अब देखना ये है कि आगे क्या होता है। जो भी होगा आप तक सबसे पहले अपडेट पहुंच जाएगा। तो ये थी Rajasthan की राजनीति पर हमारी खास रिपोर्ट। ऐसे ही Rajasthan की राजनीति में अपडेट रहने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Rajasthan Samvad को।